सरकार के हैवी इंडस्ट्री मंत्रालय ने ई स्कूटर पर दी जाने वाली सब्सिडी में कटौती का प्रस्ताव दिया है। माना गया, माना जा रहा है कि प्रस्ताव में इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीदना महंगा हो जाएगा। इस प्रस्ताव को अगर मान लिया गया, सब्सिडी को 40 परसेंट से घटाकर 15 फीसद किए जाने का प्रस्ताव है। हैवी इंडस्ट्री मंत्रालय ने इस प्रस्ताव को अंतर मंत्रालय पैनल को भेज दिया है और वह पैनल ही सब्सिडी घटाने पर अंतिम फैसला लेगा। इसके अलावा इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर की जो सब्सिडी थी वो अभी बची हुई है, इसका इस्तेमाल भी आने वाले दिनों में टू व्हीलर के लिए किए जाने का प्रस्ताव है। सर, पहला सवाल सीधा, ई स्कूटर खरीदना है, कितना महंगा हो जाएगा?
सब्सिडी 40 परसेंट से घटकर 15 परसेंट तक पे आ जाएगी। यानी आप मान के चलें कि कम से कम 15 से 20 परसेंट स्कूटर की कीमतें, ई स्कूटर की कीमत भारत में बढ़ने की संभावना है। सब्सिडी के पूरे ढांचे में पुनर्गठन हो रहा है। सरकार ने सब्सिडी कम करने के और भी तरीके निकाले थे। इससे पहले पिछले एक साल से लगातार जो फेम टू के तहत जो एक स्कीम सरकार ने बनाई थी, जिसके तहत ई स्कूटर्स को बढ़ावा देने के लिए सब्सिडी दी गई थी, उसमें कंपनियों के कामकाज में काफ़ी अनियमितता पाई गई थी। माना गया था कि उन्होंने भारतीय तकनीक का पूरा इस्तेमाल नहीं किया, छापे पड़े थे और अब अंततः चीज़ें उस तरफ जा रही हैं जहां सरकार को लग रहा है कि इस पूरी मुहिम में सब्सिडी देकर भी, सस्ते स्कूटर बिकवा कर भी कोई बहुत बड़ा फ़ायदा नहीं हुआ और इसलिए ये एक बड़ा शिफ्ट है सरकार की पॉलिसी में ई स्कूटर पर सब्सिडी को लेकर, जिसमें कटौती की जा रही। थ्री व्हीलर पर भी सब्सिडी, तिपहिया पर भी सब्सिडी दी गई दी गई है, लेकिन वहाँ भी बिक्री की परिस्थिति या बाकी तकनीकों को लेकर भी सरकार के निय सरकार इस पूरी व्यवस्था से संतुष्ट नहीं है और इसलिए अब ई स्कूटर महंगे होने शुरू हो गए हैं। वैसे आपको याद होगा कि भारत में ई स्कूटर की बिक्री में पिछले दो महीनों तीन महीनों के दौरान जो आंकड़े आए उनमें गिरावट भी दर्ज की गई थी।
सर, ये सब्सिडी घटाई क्यों जा रही है?
सब्सिडी घटाने की दो बड़ी वजह हैं। एक तो ये कि सरकार भारत में ई स्कूटर की पूरी क्रांति को सपोर्ट करने के लायक इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार नहीं था। भारत में अभी भी तैयार नहीं है कि कैसे स्कूटर की चार्जिंग की जाएगी। पावर कंजम्पशन को लेकर नियम स्पष्ट नहीं है, क्योंकि जिन जिस जिस बिजली से ये वाहन चार्ज किए जा रहे हैं और जिस कंपटीशन में, में जिन वाहनों के कंपटीशन में डीजल या पेट्रोल के वाहनों के कंपटीशन में, खासतौर से टू व्हीलर पेट्रोल के वाहनों के कंपटीशन में आ रहे हैं, उस हिसाब से अभी ये टैरिफ तय नहीं है कि जो बिजली घरों के लिए, इंडस्ट्री के लिए या एग्रीकल्चर के लिए उपलब्ध है उसी बिजली का इस्तेमाल इसमें किया जाएगा। दूसरी बड़ी वजह, फेम्स स्कीम में कई सारी खामियां थीं। कंपनियां अपनी तरफ से, कंपनियों से कहा गया था कि वो भारत में बनाए बनाएंगी व्हीकल, यहाँ की बैटरी, यहाँ की तकनीकें इस्तेमाल करेंगी। कंपनियों ने चीन से सामान आयात करना शुरू कर दिया। देखते देखते देश के अलग अलग हिस्सों में कई स्कूटर कंपनियां आकर खड़ी हो गई। तो दूसरी बड़ी वजह कि स्कीम कायदे से लागू नहीं हो पाई। और तीसरी सबसे बड़ी वजह ये कि सरकार अपने पूरे सब्सिडी ढांचे का पुनर्गठन करना चाहती है। बजट पर दबाव बहुत ज़्यादा है और एक सीमा से अधिक सब्सिडी को चलाए नहीं रखा जा सकता। इस स्कीम को चलते हुए भी एक से डेढ़ साल हो गया है।
अब चलिए ये देखिए, आपकी सब्सिडी मिली, स्कूटर खरीदे गए, कारें खरीदी गई, उसके बाद हुआ क्या? उसके बाद भी हम एशिया के बाज़ारों में सबसे पिछड़े हुए बाज़ार बने। देश में इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री की तुलना अगर पूरे एशिया में हो रही हो बिक्री की जाए तो इस मामले में भारत बहुत पीछे। एस एन पी ग्लोबल रिसर्च के आंकड़े बताते हैं कि 2022 के दौरान भारत के कुल गाड़ियां जितनी बिकी उनमें इलेक्ट्रिक वाहनों की हिस्सेदारी सिर्फ एक दशमलव एक फीसद रही, जबकि एशिया में 2022 के दौरान बिकी गाड़ियों में इलेक्ट्रिक वाहनों की हिस्सेदारी सत्रह फीसद से ज़्यादा दर्ज की गई। पूरे एशिया में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक गाड़ियां चीन में बिकी। 2022 के दौरान चीन में बिकी कुल गाड़ियों में इलेक्ट्रिक वाहनों की हिस्सेदारी सत्ताईस फीसद से ज़्यादा दर्ज की गई। इसके बाद दस फीसद के साथ दक्षिण कोरिया दूसरे नंबर पर है। सोचिए कहीं सौ में से सत्ताईस, कहीं सौ में से दस, हमारे भारत में सौ में से एक गाड़ी मान लीजिए, एक दशमलव एक का मतलब एक ही मान लीजिए, सौ में से एक गाड़ी केवल ई व्हीलर ई व्हीकल बिक रहा था। सर, एशिया में भारत इतना पिछड़ा क्यों है?
भारत की जो पूरी ई व्हीकल की क्रांति थी वो शुभम पूरी तरह टू व्हीलर्स पर केंद्रित थी। वैसे भी भारत में जितने भी टू इलेक्ट्रिक व्हीकल बिकते हैं उनमें कारों की का प्रतिशत दस फीसदी से भी कम है, अस्सी फीसदी तो टू व्हीलर और थ्री व्हीलर हैं। और आपको याद होगा कि जब ई व्हीलर पर बहुत सारी चर्चाएं, ई व्हीकल पर बहुत सारी चर्चाएं होती थी यहाँ से एक दो साल पहले, तब ये कहा जा रहा था, था नीति आयोग ने एक लक्ष्य भी रखा था कि भारत अपने अधिकांश टू व्हीलर्स को अगले तीन साल चार साल के अंदर कम से कम पचास से साठ फीसदी टू व्हीलर्स को पेट्रोल से निकालकर ई व्हीकल के मॉडल में ले आएगा। और इसलिए दस हज़ार करोड़ रुपए की फेम स्कीम लाई गई थी। भारत का फोकस ये था कि भारत में अधिकांश लोगों के पास, लोग जो बाइक पर चल रहे हैं, स्कूटर पर चल रहे हैं, वो यहाँ से बाहर निकलें, पेट्रोल डीजल की, की खपत कम हो और वो टू व्हीलर पर आएँ। पर जबकि यूरोप और अमेरिका में जो बड़ा फोकस था सब्सिडीज़ का वो कारों पर था, फोर व्हीलर्स पर था। और अब पूरी दुनिया में एक साथ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर सब्सिडी खत्म होना शुरू हो रही है। इसका जो इस, इसका जो उत्साह था, इसका जो यूफोरिया था, वो खत्म होना शुरू हो रहा है। चाइना तो 2020 में ही इसे बंद करने वाला था, लेकिन कोविड के कारण इसे बढ़ा दिया गया। चीन सबसे बड़ा बाजार था, चीन ने तेज़ी से कटौती की है। यूरोप के सारे बाजारों में, आ, में सारे बाजार और सारे देशों में अब इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर सब्सिडीज कट हो रही हैं। यानी ये जो पूरी ई व्हीकल की क्रांति की कोशिश की गई थी, ये क्रांति दरअसल सब्सिडी के पैरों पर खड़ी थी, क्योंकि इसके लिए तो इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं था, बाजार भी तैयार नहीं था। अब सब्सिडी सिकुड़ना शुरू हो रही है तो भारत में अब उन लक्ष्यों के हासिल होने की उम्मीद नहीं दिखती जो नीति आयोग ने रखे थे टू, टू व्हीलर के तौर पर। और बिना सब्सिडी के बिना भारत में इन वाहनों को बेचना, तैयार करना और इन्हें बाजार तक, बाजार में लोगों को खरीदने के लिए तैयार कर पाना भी अब थोड़ा मुश्किल होने वाला है। तो ई व्हीलर क्रांति में एक शिफ्ट आ रहा है, एक पूरा बदलाव आ रहा, आ रहा है, जिसे, जिसे सरकार अब समझने की कोशिश कर रही है और उस हिसाब से नीतियाँ बदल रही हैं।
अंशुमान जी की पूरी टिप्पणी में सबसे इंपॉर्टेंट लाइन जो है, जो रेखांकित करने वाली लाइन है, वो ये है कि ई व्हीलर की पूरी क्रांति सब्सिडी के पैरों पर खड़ी थी। अब पैर कमजोर हो रहे हैं तो ये क्रांति बैठेगी, निश्चित सी बात है।